सो हेलो गाइज, कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे। सो गाइज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप samsung f12 मोबाइल में किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हो। दोस्तों बहुत ही सिंपल तरीका है, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप हाइड कर सकते हो और उसको कैसे आप देख पाओगे। तो सिंपली दोस्तों आपको किसी भी ऐप को हाइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा तो चलिए जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है अपने ऐप ड्रॉवर में। यहाँ पर देखिए ऐप ड्रॉवर में ऊपर आपको थ्री डॉट मिल रहा है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है। उसके बाद होम स्क्रीन सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। होम स्क्रीन सेटिंग पर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जहाँ पर लिखा मिलेगा आपको hide apps. तो hide apps पर आपको क्लिक करना है। जहाँ यहाँ पर देख पा रहे हो hide apps है, इस पर क्लिक कर दिया और आपके सामने सारे ऐप्स आ जाएंगे। अब जिसको भी आपको हाइड करना है उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे आप उस पर टैप करोगे तो ये ऊपर सेलेक्ट हो जाएगा और उसके बाद आपको सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे देखिए लिखा हुआ है डन, तो डन पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर डन पर क्लिक करोगे तो ये एप्लीकेशन जो है आपकी ये हाइड हो जाएंगी। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर जो है ये हाइड हुई कि नहीं हुई। यहाँ पर आप देखोगे होम स्क्रीन पर तो आपको ये एप्लीकेशन हाइड हो चुकी हैं। दोस्तों अब इनको आपको देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप सर्च बार में ऊपर दिख रहा है, सर्च बार में उस एप्लीकेशन का नाम लिख दोगे तो सर्च में आ जाएगा वो एप्लीकेशन और आप देख सकते हो। उसके बाद अगर आपको अनहाइड करना हुआ तो आपको फिर से वहीं पर जाना है थ्री डॉट पर और होम स्क्रीन सेटिंग पर, और उसके बाद आपको ऐप साइट पर फिर से चले आना है। और ऐप साइट पर जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको उसी ऐप्स को डिसलेक्ट कर देना है और उसके बाद नीचे डन लिखा हुआ है, डन कर देना है, तो वो एप्लीकेशन फिर से अनहाइड हो जाएंगी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, और समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।